इससे जस्ट पहले मैंने इंग्लिश की वर्कशीट नंबर वन सॉल्व करी है, आप जाकर उसे प्लेलिस्ट में देखिए और समझ के सवालों को करिए। अब मैं बात करने वाला हूं हिंदी की। यहाँ पर एक पाठ या गैर पाठ, पाठ का मतलब कुछ आपके पाठ से या पाठ के अलग से एक सामग्री दी गई है, एक लेख दिया गया है, इसको आपको पढ़ना है। इसमें विचार और घटनाओं का अच्छे से विवरण है और उसके बाद आपको आंसर्स देने हैं इसके नीचे दिए गए सवालों को। तो आइए पहले इसको पढ़ते हैं, उसके बाद फिर आंसर देने चलेंगे। कुमाऊं में मकर संक्रांति को धुधितिया भी कहते हैं। इस दिन आटे और गुड़ को गूंथकर पकवान बनाए जाते हैं। इन पकवानों को तरह-तरह के आकार दिए जाते हैं, जैसे डमरू, तलवार, दाडिम और फूल आदि। पकवान को तलने के बाद एक माला में पिरोया जाता है। जैसे पकवान को तलने के बाद माला में इनको अटैच किया जाता है। माला के बीच संतरा और गन्ने, देखिए संतरा और गन्ने की गंढेरी पिरोई जाती है। यह काम बच्चे बहुत रुचि और उत्साह के साथ करते हैं। मकर संक्रांति एक त्योहार है जहां पर कुमाऊं में दुधितिया भी कहते हैं। वह लोग उस दिन आटे और गुड़ के पकवान बनाते हैं। पकवानों को डिफरेंट शेप दिया जाता है और उसे माले में फिराया जाता है संतरा और गन्ने के साथ। सुबह बच्चों को माला दी जाती है। बहुत ठंड के कारण पक्षी पहाड़ों में चले जाते हैं। उन्हें बुलाने के लिए बच्चे इस माला से पकवान को तोड़ तोड़ कर पक्षियों को खिलाने हैं और गाते हैं। तो ये इस तरीके का आपका वर्कशीट है जिसमें ये कंटेंट दिया है। आप इसे वीडियो को रोकिए और खुद से पढ़िए, फिर उसके बाद आंसर पे जाइए। गद्यांश को अनुसार धुधुतिया कहाँ का त्योहार है? भाई धुधुतिया कहाँ का त्योहार है? धुधुतिया कहाँ का त्योहार है? देखो ये कुमाऊं लिख रखा है, तो कुमाऊं क्षेत्र का त्योहार है। मैं इसको क्लीन कर देता हूँ, उसके बाद फिर आंसर आपको लगाऊंगा तो अच्छे से दिखेगा। मकर संक्रांति पर कुमाऊं में कैसा पकवान पकाया जाता है? कुमाऊं में गुड़ का इस्तेमाल करके मीठा पकवान पकाया जाता है। गद्यांश के अनुसार धुधुतिया पर माला में क्या पिरोया जाता है? धुधुतिया पर माला में क्या पिकाया पिरोया जाता है? पकवान, गन्ना और संतरा। पकवान, तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं और गन्ना और संतरा में फिरोया जाता है। मैं इसको यहाँ दिखा देता हूँ आपको कहाँ पर लिखा हुआ है ये पकवान में गन्ना और संतरा। देखो संतरा और गन्ने के साथ ये जो पकवान है इनको फिरोया जाता है। आखिरी सवाल है, गद्यांश के अनुसार पक्षी पहाड़ों में क्यों चले जाते हैं? तो पक्षी को पहाड़ों में जाने का मुख्य कारण थी ठंड, यानी बहुत सर्दी के कारण। तो ये आंसर इसका ये हो गया। इसका आंसर आप, आपका डी हो गया, इसका बी हो गया, इसका बी हो गया और इसका भी बी हो गया। उम्मीद है कि ये आपको अच्छे से समझ में आया होगा। वीडियो को रोकें, पीछे जाएं, फिर दोबारा से करें अगर आपको लगता है कि कहीं कुछ छूट गया तो। पेपर में जब आएगा तो आप इधर उधर ताक के ही समय गवा देंगे। चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.